सो, अभी तक की हमारी Flutter Firebase वाली सीरीज़ में हमने काफ़ी कुछ कवर कर लिया है। For example authentication, Firestore, Firebase storage, बहुत सारी चीज़ें हमने सीख ली है। इस पर्टिकुलर वीडियो में हम Firebase Hosting के बारे में बात करेंगे, क्योंकि जो हमारी लास्ट वीडियो थी उसमें हमने देखा था कि Firebase Flutter web के लिए किस तरीके से आप प्रोजेक्ट बना सकते हो। सो, हमारे पास में एंड्रॉयड प्रोजेक्ट ऑलरेडी था जिसमें हमने Firebase की कुछ सर्विसेज को यूज़ किया था। तो इस वीडियो के अंदर हम Flutter Web के साथ में उन Firebase की सर्विसेज को इंटीग्रेट करेंगे एंड then इस जो वेबसाइट वेब पेज जो आपको दिख रहा है इसको बनाएंगे एंड इसको हम deploy कर देंगे Firebase Hosting पे। सो हम बेसिकली काफ़ी सारी कुछ चीज़ें सीखने वाले हैं इसके अंदर। So let's get started. So basically इस प्रोजेक्ट को हम बनाने वाले हैं, हमारे पास में ऑलरेडी क्विक नोट्स ऐप है जिसके अंदर आप इस तरीके से मार्क कर सकते हो अपनी सारी चीज़ें, एंड um, आपको साथ ही में यहाँ पर ऐड uh, करने के लिए भी ऑप्शन है ताकि आप अपना कोई भी नया नोट ऐड करना हो एंड यहाँ से आप इसको चेंज कर सकते हो, राइट। सो इस पर्टिकुलर वीडियो के अंदर हम इसी एप्लीकेशन को वेब वाला वर्जन जो अभी आप देख रहे हो इसको हम बनाएंगे एंड्रॉयड टू वेब। सो और इसको हम बाद में Firebase Hosting पे deploy करेंगे। So let's get started. If you are liking all these videos then please make sure to like, share and subscribe to the channel for more such videos. Now let's get started with the code part. So अभी हम यहाँ पे हैं, तो अगर आपको पता हो हमारे पास में ये अभी वही सिंपल बेसिक प्रोजेक्ट है, ठीक है। इस वीडियो के अंदर हम क्या करने वाले हैं, सबसे पहले flutter create dot command use करेंगे ताकि यहाँ पे iOS और एंड्रॉयड फोल्डर तो है, हमें वेब वाले फोल्डर की भी ज़रूरत पड़ेगी ताकि Firebase के साथ इंटीग्रेट कर पाए। तो हमने flutter create dot किया एंड then ये हमारे लिए वेब फोल्डर यहाँ पे क्रिएट कर देगा automatically. So we gonna wait for a few seconds और यहाँ पे हमारे पास में ये वेब फोल्डर आ चुका है। हम इसमें index dot H T M L खोल देंगे। Now we want to integrate this, हम इसको क्लोज कर देते हैं, अभी इसका काम नहीं है। ओके, सो हमें ये हमारा प्रोजेक्ट है, इसमें हमें इंटीग्रेट करना है अपने वेब को, Flutter Web को। सो हम ऐड ऐप पे जाएंगे, ऐड ऐप में हमने वेब चूज़ किया एंड then इसका कोई भी निकनिक हम डाल सकते हैं, काफ़ी ईजी होता है इंटीग्रेट करना वेब। यहाँ पे आपको अगर Firebase Hosting भी सेटअप करने तो आप चेक टेक चेक कर सकते हो इसको, लेकिन अभी हमें नहीं है क्योंकि हम इसको बाद में सेटअप लेटर करेंगे। ओके, हमने रजिस्टर कर दिया है एंड then ये हमें Firebase SDK को ऐड करने के लिए बोलेगा। सो, इसमें इंटीग्रेशन काफ़ी इजी होता है, आपको यहाँ पे जाना है और इस पूरे को कॉपी कर लेना है। You have to copy this whole thing. हमने यहाँ पे कॉपी कर लिया है एंड इसको कंटिन्यू टू कंसोल। अब हम वापस इस पे जाएंगे और यहाँ पे हमारी HTML file के अंदर हम ये जो बॉडी है, बॉडी के अंदर सबसे ऊपर हम इस, इस चीज़ को यहाँ पे जाके पेस्ट कर देंगे। अब इसमें छोटी-छोटी एक दो चेंजेस करने हैं, वो अभी हमें आपको बताता हूँ। हमें एनालिटिक्स की अभी ज़रूरत नहीं है, हम एनालिटिक्स यहाँ से हटा देते हैं और हम इसको यहाँ पे लिखेंगे Firebase डॉट इनिशियलाइज ऐप, और हम इस चीज़ को भी यहाँ से ऐसी इंपोर्ट स्टेटमेंट्स की भी हमें ज़रूरत नहीं है, हम डायरेक्टली स्क्रिप्ट टैग के थ्रू इंपोर्ट कर लेंगे। ये हमारे नीचे कीज़ आ गई है Firebase प्रोजेक्ट की, और यहाँ पे हमें एक और स्क्रिप्ट टैग लगाना है जिसमें हम उसको इंपोर्ट करेंगे। वो स्क्रिप्ट टैग अभी मैं यहाँ पे रख देता हूँ। ओके ओके सो ये दो स्क्रिप्ट टैग्स हमें बेसिकली लगाने हैं। उनमें से ये है बेसिक Firebase ऐप के लिए और ये है फायर स्टोर के लिए। So you have to add these two हम जे एस फाइल्स यहाँ पे। अब हम इसको सेव कर देंगे। सो बेसिकली हमारा ये वाला पार्ट यहाँ पे कंप्लीट हो चुका है। हम एक बार pubspec डॉट एम एल पे चले जाते हैं। ये हमारी pubspec डॉट एम एल की डिपेंडेंसीज है। एक चीज़ को आपको ध्यान रखना है, यहाँ पे जो वर्जन फायर स्टोर का हम ले रहे हैं वो आप देख सकते हो सेवन पॉइंट टू पॉइंट ज़ीरो है। So I guess this would be the best version और द सजेस्टेड वन, ठीक है। तो आप यहाँ पे देख सकते हो, ठीक है। Um, अब हम वापस मेन डॉट dart पे चले जाते हैं और हम इसको रन करके देखते हैं। अब इसको रन करने के लिए हमें कमांड लिखनी है flutter run dash D Chrome. So इससे ये वेब के लिए डिबग मोड में रन कर देगा। डैश डी मतलब डिबग मोड और क्रोम पे रन करना, device is Chrome, sorry dash D is device and the device is Chrome. So अभी यहाँ पे क्रोम से कनेक्ट करेगा और ऑटोमेटिकली उसको रन कर देगा। We need to wait for a few seconds for this. Okay, अब यहाँ पे भी आपको एक दो सेकंड वेट करना पड़ता है जब तक ये पेज को लोड होता है। This is basically requirement for Flutter web applications. हमने यहाँ पे वेट किया and here we have our application. So ये चीज़ परफेक्टली वर्क करिए। हम एक बार एक नया नोट क्रिएट करके यहाँ पे टेस्ट कर लेते हैं। I want to write test here in this note, click on yes, and वो टेस्ट भी यहाँ पे आ चुका है। एक बार हम इसको डन पे क्लिक कर देते हैं एंड हम देख सकते हैं कि वो एक टेस्ट डन में चला गया, दोनों टेस्ट अब डन में चले जाने चाहिए। सो दोनों टेस्ट डन में चले गए हैं। अब यहाँ पे हम कुछ लिख देते हैं, setup Firebase hosting. Okay, also हमें यहाँ पे चाहिए deploy to Firebase hosting. So these are the things we need to do. Okay, now अब हम Firebase Hosting को सेटअप करेंगे इस प्रोजेक्ट में सेट। तो सेटअप करने के लिए हम यहाँ पे होस्टिंग वाले टैब में चले जाएंगे एंड then आप यहाँ पे होस्टिंग के लिए देख सकते हो कि deploy mobile and web apps in seconds. So हम यहाँ पे गेट स्टार्टेड कर देंगे and we need to install this in the N P M C L I. So इसके लिए अब आप देख सकते हो कि अब आपको इसको deploy करना है बेसिकली Firebase Hosting पे प्रोजेक्ट को, तो आपको एन पी एम की ज़रूरत पड़ेगी। N P M is the node package manager, जो आपके जैसे पब होता है जिससे आपके सारे पैकेजेस मैनेज करने का जो टूल है, वैसे ही N P M node J S के लिए पैकेज मैनेजमेंट टूल है। सो, अब आपको एन पी एम चाहिए, इसका मतलब आपको नोड भी चाहिए होगा। So you have to install node J S. आप यहाँ पे उसके नोड जे एस के साथ ही में ये आ जाते हैं, तो आप node J S dot O R G पे जाके जो लेटेस्ट स्टेबल वर्जन है एल टी एस, उसको आप डाउनलोड कर लेंगे एंड नेक्स्ट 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 करके इंस्टॉल करेंगे एंड दैट्स इट, आपका नोड जे एस उस एनवायरनमेंट में इंस्टॉल हो जाएगा। And make sure to add environment variables, उसके लिए भी आपको प्रॉपरली इसके अंदर ही गाइड कर देगा कि वो एनवायरनमेंट वेरिएबल्स किस तरीके से ऐड करने हैं। ओके, सो विद दैट सेड, जैसे ही आपका ये चीज़ हो जाए, आप इसको कैसे वेरीफाई कर सकते हो, आपको यहाँ पे टर्मिनल ओपन करना है, uh, और वहाँ पे आपको लिखना है node dash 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 v, node dash v. अब आपको यहाँ पे नोड का वर्जन बता रहे हैं, यानी कि आपका एनवायरनमेंट वेरिएबल सेटअप हो चुका है। सो दैट इज़ गुड, यानी कि अब हम एन पी एम वगैरह ये सारे कमांड्स लिख सकते हैं। सो हमें N P M install dash g Firebase tools करना है, तो हम वापस अपने टर्मिनल में जाएंगे और ये कमांड को पेस्ट कर देंगे। इंस्टॉल हो चुका है। सो हम एक बार अपने इस कंसोल पे जाएंगे और यहाँ पे हम एक नई विंडो में बेसिकली ये लिखेंगे Firebase लॉगिन, और हम अपने अकाउंट से जहाँ पे हमारा ये, अ, प्रोजेक्ट स्टोर्ड है वहाँ पे लॉगिन कर लेंगे। ये अभी मेरे को अकाउंट चेंज करना पड़ेगा। ओके, सो मैं यहाँ पे लॉगिन कर लेता हूँ अपने अकाउंट से। Login successful. ओके, सो जैसे ही यहाँ पे लॉगिन हो जाता है, uh, what I am suppose to do, अगर आप यहाँ पे, uh, सेटअप कमांड्स में देखते, सो आपको यहाँ पे सेटअप कमांड्स में फायर, uh, Firebase इनिट कमांड को रन करना है। ओके, सो मेक श्योर आप, uh, उसी डायरेक्टरी में हो जहाँ पे आपका प्रोजेक्ट है। So I just go over and check कि आप यहाँ पे Flutter फायर वाली डायरेक्टरी में ही ओपनड हो। ओके, सब आप आपको यहाँ पे मिल रहे हैं कुछ ऑप्शंस। सो, uh, हमें चाहिए hosting, configure files for Firebase hosting, हमने एंटर कर दिया इस ऑप्शन पे। Okay, so we are suppose to use space bar. Okay, my mistake, space bar to select Firebase hosting and then, uh, enter. Now we have an existing project, Firebase project जो अभी अपन यूज़ कर रहे हैं। So I'll, uh, just use this an existing project. So हमने यहाँ पे select the Firebase project. So this is the Flutter Fire project I want to use, and the public directory would be build slash web. Build वाले folder में web directory चाहिए हमें, और configure page as single, uh, let's say I'll say yes. Um, no, I don't want to deploy it to GitHub. Uh, override, I don't want it to be overridden. Okay, so now that initialization is done. So I'm just going to clear the console and again say flutter build web. Okay, so अब ये web के लिए build start कर देगा. And I have to wait for a few seconds. Uh, once the build is completed, I need to deploy it to the Firebase hosting then.
Okay, so build complete हो चुका है। मेरे को इसको Firebase Hosting में deploy करने के लिए I will say Firebase deploy. Okay, so deploying hosting, automatically hosting के लिए deploy कर रहा है। आप देख सकते हैं यहाँ पे फाइल्स अपलोड में लग गई है बिल्ड वेब डायरेक्टरी की। सो बिल्ड और ये वेब डायरेक्टरी, ये files. Okay, so we got the hosting URL. हम इस होस्टिंग यूआरएल को अपने ब्राउज़र में ओपन कर लेंगे। You have to wait for a few seconds because Flutter app web app takes a few seconds to load, and here we are. So हमने सक्सेसफुली अपने वेब ऐप को Firebase Hosting में deploy कर दिया है। अब हम यहाँ पे इस पे भी टिक लगा सकते हैं, इस पे भी टिक लगा सकते हैं। Then we can refresh, we can check up right here. आप देख सकते हो कि प्रॉपरली ये एप्लीकेशन वर्किंग में है Firebase के साथ में, and it's using Firebase, is deployed on Firebase hosting. So ये पूरा प्रोसेस रहता है। अगर आपको यहाँ पे कहीं पे भी डाउट आए, आपको लग रहा है कि कुछ मिस हो रहा है आपके एंड पे या कुछ प्रॉब्लम्स आ रही है, एरर्स आ रहे हैं, तो आप Discord channel, Discord server join कर सकते हैं, वहाँ पे अपने doubts वगैरह पूछ सकते हैं। I will be more than happy to reply you there. Okay, so that's it for this video. Thanks for watching and I surely catch you in my next video.